1957 न्यूयॉर्क के एक थिएटर में लोगों को एक मूवी के दौरान स्क्रीन के ऊपर eat popcorn drink Coca Cola के मैसेजेस दिखाए गए, लेकिन ये मैसेजेस इतनी तेज़ी से स्क्रीन पर अपीयर होते और फिर डिसअपियर हो जाते कि लोगों को एहसास भी नहीं होता। लेकिन क्लेम किया गया कि इस एडवर्टाइजमेंट के नतीजे में इस दिन इस थिएटर के अंदर पॉपकॉर्न की सेल में 18% जबकि कोका कोला की सेल में 57% इजाफा हुआ। अगरचे ये क्लेम तो बाद में गलत साबित हुआ, लेकिन इस तरह की मैसेजिंग को और इस तरह की एडवर्टाइजमेंट को सबलिमिनल एडवर्टाइजमेंट कहा जाता है, जहाँ पे हमारे सबकॉन्शियस माइंड को किसी ब्रांड का प्रोडक्ट ख़रीदने के लिए इस तरह से इन्फ्लुएंस किया जाता है कि हमें एहसास भी नहीं होता। अब ये सबकॉन्शियस माइंड क्या है, इसकी तरफ मैं थोड़ी देर में आता हूँ, लेकिन हम मुसलसल बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस की तरफ से, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज़ की तरफ से इस तरह के subliminal मैसेजेस देखते रहते हैं जिनके बारे में हमें पता भी नहीं चलता, और ये कंपनीज़ हमें अपना प्रोडक्ट परचेज़ करने के लिए हमारे जहन को इन्फ्लुएंस करती रहती हैं। मिसाल के तौर पे आप अगर किसी वॉच का, किसी घड़ी का इश्तहार देखें तो आप देखेंगे कि उस घड़ी में 10:10 का साइन दिखाया गया होगा। अगर आपको यकीन नहीं आता तो गूगल पे किसी भी ब्रांड की घड़ी सर्च करें, आपको नज़र आएगा कि उस क्लॉक में 10:10 10:10 का टाइम दिखाया गया है। और उसकी वजह क्या है? क्योंकि ये टाइम एक स्माइली फेस बनाता है और इस तरह आपके जहन को एक फील हैप्पी फैक्टर देकर उस ब्रांड को की तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश की जाती है। लेकिन लकीली हमारा जहन इतनी आसानी के साथ भी मैनिपुलेट नहीं हो सकता कि हम कोई एक ऐसा subliminal message देखें और हम उस चीज़ को हासिल करने के लिए बावले हो जाएं। लेकिन इस तरह के मैसेज आप यूँ समझ सकते हैं जैसे ये एक शैतान का काम करते हैं। ये हमारे दिल में, हमारे जहन में एक ख़याल डालते हैं, एक लाइट सा एक फील गुड फैक्टर पैदा करते हैं, और फिर अगर हमारे अंदर उस चीज़ की एक्सेप्टेंस मौजूद हो तो फिर हम उस चीज़ को परचेज़ करने का फ़ैसला करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप अमेज़ॉन का लोगो देखें तो आप देखेंगे कि अमेज़ॉन के लोगों में ए की तरफ से ज़ी की तरफ एक एरो बनाया गया है और ये एरो भी एक स्माइली फेस बनाता है। इस तरह की मैसेजिंग हमारे सबकॉन्शियस माइंड में एक अर्ज पैदा करती है किसी भी ब्रांड की प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा कि हमारा दिमाग इतना ज़्यादा ईजीली मैनिपुलेट नहीं हो सकता कि इस मैसेजिंग से हम फोर्स होके उस चीज़ को ख़रीदने पर मजबूर हो जाएँ। लेकिन अब मैं आता हूँ सबकॉन्शियस माइंड की तरफ। हमारा जहन दो तरह से सोचता है, एक हमारा कॉन्शियस माइंड है और एक हमारा सबकॉन्शियस माइंड है। हमारा कॉन्शियस माइंड थोड़ा स्लो प्रोसेसिंग है, जबकि हमारा सबकॉन्शियस माइंड फास्ट प्रोसेसिंग है, जिसकी मदद से हम अपने रोज़ाना के काम करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप मुझसे पूछें मेरा नाम क्या है तो मैं बता दूंगा हस्सान। इसमें मुझे कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। जब मैं अपने कमरे में वॉक कर रहा हूँ, अपने घर में वॉक कर रहा हूँ, तो मुझे कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं, मैं बग़ैर सोचे अपने कदम उठाता जाता हूँ और मेरा जहन कुछ और सोच रहा होता है।
ये मेरा सबकॉन्शियस माइंड है जो कि मुझे सोचे बगैर काम करने के लिए आसानी फराहम करता है। लेकिन अगर मैं आपसे ये पूछूं कि 53 मल्टीप्लाई बाय 28 कितना होगा, तो फिर आपको अपने सबकॉन्शियस माइंड से कॉन्शियस माइंड की तरफ स्विच करना पड़ेगा, क्योंकि इसका जवाब देने के लिए आपको सोचना पड़ेगा। तो जब मैंने ये कहा कि ये ब्रांड्स सबलिमिनल मैसेजिंग के ज़रिए हमारे ब्रेन को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करती हैं, तो ये हमारे इसी सबकॉन्शियस फास्ट थिंकिंग ब्रेन को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करती हैं जो बग़ैर सोचे जल्दी जल्दी डिसीजन लेता है। और यही वजह है कि आपने देखा होगा कि जब आप किसी मेगा स्टोर में जाते हैं या शॉपिंग मॉल में जाते हैं तो काउंटर के ऊपर चॉकलेट्स या बच्चों के खिलौने और इस तरह की चीज़ें रखी होती हैं। वो क्यों? क्योंकि यूजुअली ये मेगा स्टोर्स इतने बड़े होते हैं कि आप इनमें घूम के एग्जॉस्ट हो चुके होते हैं, और जब तक आप काउंटर पे पहुंचते हैं तो आपका कॉन्शियस माइंड जो कि ज़्यादा सोच के, ज़्यादा रैशनल सोच समझ के डिसीजन ले रहा होता है, उसको ज़्यादा एनर्जी भी चाहिए होती है और थकन की वजह से अब वो डीएक्टिव हो चुका होता है। अब आपको काउंटर पर रूटीन का काम करना है, सामान निकालना है, पेमेंट करनी है, तो यहाँ पे आपका सबकॉन्शियस माइंड ट्रिगर हो चुका होता है। तो इसीलिए यहाँ पे आपको चॉकलेट्स और बच्चों के खिलौने इस तरह की चीज़ें रखी जाती हैं जो कि आपको ट्रिगर करती हैं, आपको टेम्प्ट करती हैं कि इन शुगरी आइटम्स को ख़रीद लें, या अगर बच्चे यहाँ पर आपको ज़िद करें कोई खिलौना ख़रीदने के लिए तो आप एग्जॉस्शन की वजह से आपका सबकॉन्शियस माइंड फास्ट डिसीजन लेते हुए वो चीज़ ख़रीदने पे मजबूर हो जाता है। ये subliminal मैसेजिंग ऑडियो भी हो सकती है और विजुअल भी हो सकती है। विजुअल subliminal मैसेजेस वही जिनका मैंने अभी हवाला दिया, जैसे कि अमेज़ॉन के लोगो के ऊपर एरो का साइन या घड़ी के ऊपर 10:10। और इसके अलावा इसकी एक और एग्जाम्पल बास्किन रॉबिन का लोगो भी है। अगर आप बास्किन रॉबिन के लोगो को देखें तो उसमें बी का एंडिंग और आर का इनिशियल दोनों मिलके 31 बनाते हैं, क्योंकि Baskin Robin 31 flavours of ice cream offer करती है। और ये मैसेजेस ऑडियो भी हो सकते हैं, जैसे कि एक बड़े सुपर स्टोर में एक रिसर्च की गई। इस मेगा स्टोर में एक दिन जर्मन म्यूज़िक प्ले किया जाता जबकि दूसरे दिन फ्रेंच म्यूज़िक प्ले किया जाता। और इस रिसर्च के नतीजे में उन्होंने ये कंक्लूजन निकाला कि जिस दिन जर्मन म्यूज़िक प्ले किया जाता उस दिन जर्मन वाइन की सेल में इजाफ़ा होता, और जिस दिन फ्रेंच म्यूज़िक प्ले किया जाता उस दिन फ्रेंच वाइन की सेल में इजाफ़ा हो जाता। तो ये ऑडियो subliminal message की एक एग्जाम्पल है। जबकि ऑडियो subliminal मैसेजेस इस तरह भी दिए जा सकते हैं कि किसी ऑडियो की मेन साउंड के अंदर ये मैसेज इतनी कम आवाज़ में हो कि आपके कान उनको महसूस ना कर सकें, लेकिन आपका सबकॉन्शियस माइंड अपने अंदर उस ब्रांड की प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए एक मैसेज लेके चला जाए जिसको आपको पता भी ना चले। ये मैसेजिंग ना सिर्फ हमें किसी ब्रांड्स की प्रोडक्ट्स को परचेज़ करने के लिए इन्फ्लुएंस करने को इस्तेमाल होती है, बल्कि कहा यह जाता है, और मैं इस बात पे कुछ हद तक यकीन भी रखता हूँ कि फ्री मेसन्स अपनी मूवीज़ के ज़रिए और सॉन्ग्स के ज़रिए हमें ऑडियो और विजुअल subliminal मैसेजेस देते रहते हैं ताकि हमारे जहन को, हमारे माइंड को करप्ट किया जा सके।
ये किस तरह के मैसेजेस हैं, अगर आप चाहें तो इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना सकता हूँ, लेकिन इसके लिए एक बहुत अच्छी डॉक्यूमेंट्री जो आज से 10-15 साल पहले बनाई गई थी दी अराइवल्स के नाम से, जो कि शायद अब भी यूट्यूब पर मौजूद होगी, आप वो देख सकते हैं। उसमें इन विजुअल्स और ऑडियो subliminal messages को बहुत अच्छी तरह एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन किया गया था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो as a token of appreciation इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी मज़ीद वीडियोस देखने को मिलती रहें।